आप लोग आज इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ का lesson number one a girl with the basket की समरी को समझेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है, उससे ज़्यादा बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है। पिछले तीस सालों में बीसियों बार इसमें से एक्सप्लेनेशन आया है, तो ज़रूर ध्यान दें इसका, वॉच करें वीडियो को आखिर तक। बहुत कम टाइम में इसे एक्सप्लेन कर देंगे, इसकी पूरी समरी को समझा देंगे आखिर कहानी क्या है। तो लेसन का नाम है गर्ल विद the basket, छोटी सी बच्ची टोकरी वाली, या वो टोकरी वाली बच्ची। राइटर है William C. Douglas. अपनी एक यात्रा में, जो यात्रा दिल्ली से रानीखेत तक के लिए थी, दिल्ली से बरेली तक वो एक ट्रेन से आए जो कि पैसेंजर ट्रेन थी, और बरेली से डिसाइड किया आगे वो कार से रानीखेत जाएंगे तराई क्षेत्र में। तो जब वो पैसेंजर ट्रेन से चल रहे थे, हर स्टेशन में जब वो उतरते थे, लोगों से बातें कर रहे थे। Partition का समय था, बैकग्राउंड में Partition है, यहाँ लिखा है मैंने Partition उन्नीस सौ सैंतालीस। इसके बारे में आपने काफ़ी पढ़ा हो, काफ़ी गदर हुआ उस टाइम, आपने गदर में भी देखा होगा। और नब्बे लाख लोग according to the lesson Pakistan से भारत आए, नई जगह पाने के लिए, नया घर पाने के लिए, जो आसान नहीं था। वहां सब वो छोड़ आए थे, बेघर हो गए थे, सड़कों पर पड़े थे, जगह जगह झोपड़ियों पर पड़े थे, टेंट लगा रखे थे उन्होंने, तिरपाल लगा रखे थे, वहां दुकानें खोल रखी थी, अपना सामान बेच रहे थे, इस टाइप से रह रहे थे। एक स्टेशन ऐसी आई जहां राइटर को ऐसे बच्चों ने घेर लिया जो इन्हीं शरणार्थी लोगों के बच्चे थे। इससे पहले राइटर अलग-अलग स्टेशन पर उतरता था, लोगों से बात करता था, ऑब्जर्वेशन करता था, लोगों से बात करता था जो चल रहा था देश में, यहाँ के हालात के बारे में, या कंट्रोवर्सीज के बारे में, लोग किस तरह से रह रहे थे, नए देश का कैसे स्वागत कर रहे थे, इन सब के बारे में बातें कर रहा था। अचानक उस स्टेशन पर जब बच्चों ने उसे घेरा, उनके हाथ में, बच्चों के हाथों में हाथ के बने हुए कंग-, पंखे थे, टोकरियां थीं, वो उन्हें बेचना चाहते थे। उनकी नज़र में राइटर चूंकि विदेशी था, अंग्रेज था, उस पैसे वाला था, तो वो सब अपना सामान उसे बेचना चाहते थे। राइटर ने काफ़ी कुछ सामान खरीद भी लिया और अपना हाथ जब भर गए उसके, तो अपने डिब्बे की ओर जाने लगा। अचानक एक नौ साल की बच्ची ने उसका ध्यान अपनी ओर खींचा। ये नौ साल की बड़ी प्यारी सी बच्ची, उसके पास एक टोकरी थी, वो उसे बेचना चाहती थी। राइटर ने बताया उसे कि उसके पास अब जगह भी नहीं है और काफ़ी सामान खरीद लिया है, इसलिए उसे ज़रूरत भी नहीं है। उसने कुछ पैसे निकाल कर बच्ची की टोकरी में डालने चाहे। यहीं पर उसने बहुत बड़ी गलती करी, क्योंकि उस बच्ची के अंदर उसने क्या देखा, प्राइड और सेल्फ रिस्पेक्ट। बच्ची ने बड़े गुरूर के साथ, बड़े ही स्वाभिमान के साथ, आत्मसम्मान के साथ वो पैसे उठाए और राइटर के हाथ में रख दिए वापस। एक मैसेज था इस बात का कि हम मजदूर तो हैं, मजदूरी कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन साहब इतने मजबूर भी नहीं कि हम लोग भीख मांगने पर उतर आए। तो ये जो मैसेज दिया छोटी सी बच्ची ने राइटर के लिए, उस बच्चे के, उस राइटर के पास कोई और चारा नहीं बचा अपनी इज्जत बचाने के लिए, उसने वो टोकरी उसकी खरीद ली। बाद में राइटर ने जिक्र किया है, उसने इस कहानी के बारे में पंडित जवाहरलाल नेहरू को बताया, जो भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे, और he told him that this was one of the reasons he has fallen in love with India. उन्होंने बताया कि भारत से जो उन्हें मोहब्बत हुई, जो प्रेम हुआ, जो स्नेह हुआ, उसकी एक बहुत बड़ी वजह उस 9 साल की बच्ची का कैरेक्टर है, उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट है, उसका सम्मान है, आत्मसम्मान है, स्वाभिमान है। और इस छोटी सी बच्ची इस कहानी में हमें एक नायिका की तरह दिखाई देती है और इसके अंदर भारत की, ज्वलंत भारत की एक आत्मा दिखाई देती है। So this is all about the summary of the lesson. I hope that you have liked it. अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर जरूर करें। सब्सक्राइब आपने कर लिया होगा ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। Thank you very much. Bye till the next video.